Hello friend, एक बार फिर मेरे YouTube channel C G P S C hub point और आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग देखेंगे छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान प्रश्न पर। आज हम विशेष चर्चा करेंगे, MCQ वे में देखेंगे, ठीक है। तो यदि मेरे YouTube channel पे नए हैं तो मेरे YouTube channel को सब्सक्राइब करेंगे, इस वीडियो को लाइक करेंगे, ठीक है, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करेंगे, ठीक है फ्रेंड। तो मैं यही कहना चाहता हूँ, लाइक तो ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को पूरा देखिएगा, ठीक है। तो प्रश्न नंबर पहला कहता है कि इनमें से कौन सा जिला का निर्माण जो है 2012 में नहीं हुआ है, ठीक है। तो ऐसा कौन सा जिला है बोला है, ऑप्शन जो दिया है चार ऑप्शनों में से ऐसा कौन सा जिला है जिसका निर्माण 2012 में नहीं हुआ है, ये प्रश्न पूछा है प्रश्न नंबर पहला में। ऑप्शन ए में दिया है आपका गरियाबंद, ऑप्शन बी में दिया है आपका कोंडागांव, ऑप्शन सी में दिया है आपका महासमुंद, ऑप्शन डी में दिया है आपका बलरामपुर, ठीक है। तो बलरामपुर कब बना? ये 2012 में बना है। महासमुंद कब बना? उन्नीस सौ अंठानवे में बना है। कोंडागांव कब बना? 2012 में बना है। और गरियाबंद कब बना? ये भी आपका 2012 में बना है। तो इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा महासमुंद। महासमुंद जो है उन्नीस सौ अंठानवे में बना है, ठीक है। प्रश्न नंबर दूसरा देखें। प्रश्न नंबर दूसरा कहता है कि कोड़ी गृह निम्नलिखित में से कहाँ स्थापित है, ठीक है। कोड़ी गृह जो है निम्नलिखित में से कहाँ स्थापित है, ये प्रश्न पूछा है आपका प्रश्न नंबर दूसरा, ठीक है। तो ऑप्शन ए दिया है आपका जगदलपुर, ऑप्शन बी दिया है आपका बिलासपुर, ऑप्शन सी दिया है आपका रायपुर, ऑप्शन डी दिया है खरौद, ठीक है। तो कोड़ी जो कोड़ी गृह जो स्थापित है आपका वो रायपुर जिला के चंद्रखुरी में स्थित है आपका कोड़ी गृह, ठीक है। प्रश्न नंबर तीसरा की बात करें तो प्रश्न नंबर तीसरा कहता है कि शाकंभरी त्यौहार कब मनाया जाता है। जो शाकंभरी त्यौहार है वो कब मनाया जाता है, ये प्रश्न पूछा है आपका प्रश्न नंबर तीसरा, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ठीक है। ऑप्शन ए दिया है आपका सावन, ऑप्शन बी दिया है आपका भादो, ऑप्शन सी दिया है आपका पौष पूर्णिमा और ऑप्शन डी दिया है आपका कार्तिक पूर्णिमा, ठीक है। यदि आपको आंसर मालूम हो तो नीचे कमेंट में अपना आंसर दो यार, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पौष पूर्णिमा। पौष पूर्णिमा को जो है शाकंभरी त्यौहार मनाया जाता है, ठीक है। पौष मास के शुक्ल पक्ष के अष्टमी तिथि के शाकंभरी नवरात्र की शुरुआत होती है। तो शाकंभरी नवरात्र की शुरुआत कब होती है? पौष मास के शुक्ल पक्ष के अष्टमी तिथि से इसकी शुरुआत होती है आपका शाकंभरी नवरात्र की। पौष पूर्णिमा इसी दिन मनाया जाता है और इस दिन जो है शाकंभरी जयंती भी मनाया जाता है, ठीक है, पौष पूर्णिमा को। और शाकंभरी नवरात्र के दौरान जो साधक होता है वो क्या करता है, तंत्र मंत्र करते हैं और जो माँ शाकंभरी की आराधना करते हैं, ठीक है, और माँ जो शाकंभरी है उसकी आराधना करते हैं आपका साधक, ठीक है। प्रश्न नंबर चौथा की बात करें तो चर्रे मर्रे जलप्रपात किस नदी पर है? ठीक है, तो चर्रे मर्रे जलप्रपात किस नदी पर है, ये प्रश्न पूछा है आपका प्रश्न नंबर चौथा। ऑप्शन ए दिया है आपका कोटरी नदी, ऑप्शन बी दिया है आपका दूध नदी, ऑप्शन सी दिया है आपका मुनगा बहार नदी, ऑप्शन डी दिया है आपका जोगी नदी। ठीक है, तो आपको आंसर मालूम है तो नीचे कमेंट में दीजिए। ठीक है, उसके बाद ऑप्शन देखें, जोगी नदी पर स्थित है, तो ठीक है, जोगी नदी पर स्थित है आपका चर्रे मर्रे जलप्रपात। चर्रे मर्रे जलप्रपात जोगी नदी पर स्थित है, कांकेर में स्थित है। और जोगी नदी जो है आपका कोटरी की सहायक नदी है। ठीक है, कोटरी की सहायक नदी है जोगी नदी। ठीक है, और बात करें चर्रे मर्रे जलप्रपात की, तो चर्रे मर्रे जलप्रपात की ऊंचाई की बात करें तो 50 फीट ऊंचाई है इसका चर्रे मर्रे जलप्रपात का। ठीक है, और अंतागढ़, आमाबेड़ा और वन मार्ग में आपका पिंजारिन घाटी में स्थित है आपका चर्रे मर्रे जलप्रपात, कभी जाकर देखिएगा। ठीक, प्रश्न नंबर पांचवा की बात करें तो प्रश्न नंबर पांचवा कहता है कि छत्तीसगढ़ में जंगल सत्याग्रह के जन्मदाता माना जाता है। कौन माने जाते हैं जंगल सत्याग्रह के जन्मदाता छत्तीसगढ़ में? ऑप्शन ए दिया है आपका श्यामलाल सोम, ऑप्शन बी दिया है आपका सुंदरलाल शर्मा, ऑप्शन सी दिया है आपका ठाकुर प्यारेलाल सिंह और ऑप्शन डी दिया है इनमें से सभी। ठाकुर प्यारेलाल हो ही नहीं सकते तो ऑप्शन नंबर सी तो ऐसे ही कट जाएगा, ऑप्शन डी तो ऐसे ही कट जाएगा क्योंकि इनमें से सभी हो ही नहीं सकता। ऑप्शन ए और ऑप्शन बी में बताइए। बहुत लोगों को सुंदरलाल शर्मा लग रहा होगा लेकिन ये गलत आंसर है। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा श्यामलाल सोम। ठीक है, तो जंगल सत्याग्रह के जन्मदाता माने जाते हैं छत्तीसगढ़ में श्यामलाल सोम। ठीक, प्रश्न नंबर छठवां की बात करें, चुटकी और कोतरी आभूषण को महिलाएं कहाँ पहनती है? जो हमारी छत्तीसगढ़ की महिलाएं हैं चुटकी और कोतरी आभूषण को कहाँ पहनती है? ठीक है, तो ऑप्शन ए दिया है आपका सिर, ऑप्शन बी दिया है आपका गला, ऑप्शन सी दिया है पैरों की उंगली में और ऑप्शन डी दिया है आपका बाजूबंद में। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चुटकी और कोतरी आभूषण को जो है महिलाएं जो है पैरों की उंगली में पहनते हैं। ठीक है, पैर की उंगली में पहनती हैं हमारी महिलाएं, छत्तीसगढ़ की महिलाएं। ठीक है, चुटकी और कोतरी को। और चुटकी और कोतरी जो है चांदी का आभूषण होता है, चांदी का आभूषण होता है आपका चुटकी और कोतरी। ठीक है, उसके बाद आंसर दे, प्रश्न नंबर सातवां की बात करें, प्रश्न नंबर सातवां, खेनवा को महिलाएं किस जगह पहनती है? जो खेनवा एक आभूषण का नाम है, उसको महिलाएं जो है शरीर के किस अंग में पहनती है, ये प्रश्न पूछा है प्रश्न नंबर सातवां। क्लियर। ऑप्शन ए में दिया है कान, ऑप्शन बी में दिया है नाक, ऑप्शन सी में दिया है गला और ऑप्शन डी में दिया है हाथों की उंगलियों में। ठीक है, तो इसका जो आंसर होगा ना, कई लोग सोच रहे होंगे कान सोच रहे होंगे, लेकिन ये गलत आंसर है, क्योंकि खिनवा को कान में पहना जाता है, जबकि खेनवा को जो है नाक में पहना जाने वाला आभूषण है। आभूषण का वीडियो मैं बना चुका हूँ ऑलरेडी, आप जाकर देखें, मैं वीडियो के लिंक में जो है दिया हूँ। ठीक है, आभूषण, छत्तीसगढ़ी आभूषण है ना, उसको जाकर ठीक देखिएगा, ठीक से देखिएगा, दो चार बार देखिएगा, ऐसे याद हो जाएगा वो। ठीक है, उसके बाद बात करें प्रश्न नंबर आठवां की, शिव बाबा सिद्धखोल आमाझरिया जलप्रपात कौन से जिले में है? यह प्रश्न पूछा है प्रश्न नंबर आठवां। शिव बाबा जलप्रपात, सिद्धखोल जलप्रपात, दिया द होना चाहिए, आमाझरिया जलप्रपात है ना, सब अलग अलग है ना, लेकिन एक ही जिले में स्थित है, है ना, मैं बताऊंगा अभी, है ना। तो शिव बाबा जलप्रपात, सिद्धखोल जलप्रपात, आमाझरिया जलप्रपात कौन से जिले में है, ये प्रश्न पूछा है आपका प्रश्न नंबर आठवां। ठीक है, तो ऑप्शन ए दिया है बस्तर, ऑप्शन बी दिया है बलौदा बाजार, ऑप्शन सी दिया है महासमुंद और ऑप्शन डी दिया है आपका कोरबा। ठीक है, तो ये जो जलप्रपातें हैं, शिव बाबा शिव बाबा जलप्रपात, सिद्धखोल जलप्रपात, आमाझरिया जलप्रपात, ये जो है ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट हो जाएगा, बलौदा बाजार जिले में स्थित है। ठीक है, बलौदा बाजार जिले में स्थित है आपका शिव बाबा जलप्रपात, सिद्धखोल जलप्रपात और आमाझरिया जलप्रपात। ठीक है, उसके बाद बात करें प्रश्न नंबर नौवां की, तो प्रश्न नंबर नौवां देखें तो नगर पालिका लेखा समिति में कुल कितने सदस्य होते हैं? ठीक है, तो कुल कितने सदस्य होते हैं नगर पालिका लेखा समिति में? ऑप्शन नंबर ए में दिया है चार, ऑप्शन नंबर बी में दिया है पाँच, ऑप्शन नंबर सी में दिया है छः और ऑप्शन सात। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी में दिया है आपका सात। तो इसका आंसर आप लोगों को मालूम है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आंसर दे सकते हैं। इसका जो आंसर होगा वो होगा आपका सात। ठीक है, सात जो है इसके सदस्य होते हैं नगर पालिका लेखा समिति के। सातों सदस्य जो होते हैं वो निर्वाचित पार्षद होते हैं, है ना। और इसमें जो है मेयर इन काउंसिल के सदस्य इसमें शामिल नहीं होते हैं नगर पालिका लेखा समिति में। ठीक है, और अध्यक्ष का जो चुनाव है वो अपने में से करते हैं। ठीक है, जो निर्वाचित पार्षद होंगे ना वो अपने में से किसी एक को अध्यक्ष के रूप में चुन लेंगे। ठीक है, उसके बाद बात करें चुनाव की, तो चुनाव जो होता है उसका अनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति द्वारा जो है इसका चुनाव किया जाता है आपका नगर पालिका लेखा समिति का। क्लियर है? क्लियर है यहाँ तक? प्रश्न नंबर दसवां की बात करें तो छत्तीसगढ़ के प्रथम संस्कृत महाविद्यालय की स्थापना कब की गई? ठीक है, ऑप्शन ए में दिया है उन्नीस सौ पंचानवे, उन, उन, दो हज़ार पाँच, ऑप्शन बी में दिया है दो हज़ार पाँच और ऑप्शन सी में दिया है दो हज़ार सात और ऑप्शन डी में दिया है दो हज़ार बारह। तो इसका आंसर जो होगा वो होगा option number A correct answer हो जाएगा। उन्नीस सौ पंचानवे को छत्तीसगढ़ के प्रथम संस्कृत महाविद्यालय की स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे में किया गया। कहाँ किया गया? तो रायपुर में किया गया, ठीक है, रायपुर जिला में किया गया, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही फ्रेंड। लाइक कीजिएगा यार, लाइक तो करते नहीं हो आप, लाइक करो, ठीक है, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए। यदि नए हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, ठीक है। धन्यवाद।